I welcome you all my dear student. आज हम पढ़ेंगे 2.3 An Invisible Bench, है ना। इनविजिबल का मतलब होता है अदृश्य, मतलब जो ओनली इमेजिनरी बोल सकते हैं ना, जो दिखाई नहीं देती पर है, है ना, किसी को दिख नहीं रही है लेकिन है। जैसे एयर, हवा। हवा क्या चीज़ है स्टूडेंट, ये विजिबल है क्या? नहीं है, इनविजिबल थिंग है ना, होती है लेकिन किसी को दिखती है क्या? नहीं दिखती। तो बस ऐसा ही है हवा जैसे, है ना। तो ये बेंच भी कैसी है जिस पे हम बैठते हो, कैसी इनविजिबल है, वो दिखाई नहीं देती किसी को लेकिन है, हवा के जैसे, एयर के जैसे, ठीक है ना। तो बहुत ही फनी चीज़ है ये जो चैप्टर है, बहुत ही ज़्यादा फनी है। ये महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड की जो बुक है क्लास सिक्स की, उसका ये chapter student my English book six का, ठीक है, 2.3 देख लो क्या है। Aman walks on stage and squats down as if he is sitting on a bench. Squats का मतलब होता है सिट, बैठना। वो क्या करता है, वॉकिंग कर रहा रहता है स्टेज के ऊपर, है ना, और क्या करता है वो बैठ जाता है नीचे, है ना, as if he is sitting on a bench. इस तरह से बैठता है जैसे कि वो किसी बेंच पर बैठा हो। देखो ऐसा बैठ रहा है, ठीक है, ऐसा लगता है किसी बेंच पर वो बैठा हुआ है। दैट इज इनविजिबल, और वो बेंच कैसी हो, इनविजिबल हो, दिखाई नहीं दे रही हो, है ना। तो Beena walks up to Aman, तो बीना चलते हुए अमन के पास आती है, उसके पास आती है, ठीक है, और क्या कह रही बीना, क्या कह रही है देखो, बीना बोल रही what are you doing. Aman को क्या बोलती, तुम ये क्या कर रहे हो। अमन क्या कह रहा है, आई एम सिटिंग, मैं बैठा हूं कहां पर, ऑन दिस इनविजिबल बेंच, मैं ये दिखाई ना देने वाली, है ना, एक इनविजिबल बेंच के ऊपर बैठा हुआ हूं जो दिखाई नहीं दे रही है ना। तो बीना बोलती कैन आई जॉइन यू, क्या मैं तुम्हें ज्वाइन कर सकती हूँ, मतलब तुम्हारे साथ मैं भी बैठ सकती हूँ, ये का मतलब है। ज्वाइन का मतलब क्या होता है, सामने वाला जो कर रहा है वैसा ही मैं कर सकती हूँ क्या। जैसे कि आपके, आ, बड़े भाई खाना खा रहे हैं ना, आप अगर उन्हें, उन्हें कहें may I join you brother, इसका मतलब है कि मैं भी क्या आपके साथ खाना खाऊं, ये मतलब होता है ना। आपकी मम्मी क्या कर रही है, कुछ पढ़ाई, कुछ पढ़ रही है ना, तो आप ऐसा ही बोल सकते हैं, या कुछ खेल रही है, है ना, तो आप ऐसा ही बोल सकते हैं mother may I join you, क्या मैं आपके, मैं भी आपके साथ खेल सकती हूँ, मतलब आप जो कर रहे हैं वही कर सकती हूँ क्या, ये मतलब होता है ज्वाइन का, है ना। तो आगे देखते जाओ, तो बीना वही बोल रही है कैन आई जॉइन यू, तो अमन बोलता है श्योर, बिल्कुल वही, हाँ तुम भी मेरे साथ ज्वाइन कर सकती हो, तुम भी मुझे मेरे साथ ऐसे ही बैठ सकती हो, ठीक है। आगे क्या होता है, अमन गेट्स अप, अमन उठता है, मूव्स टू वन साइड, और बाजू में ऐसा मुंह होता है, सरकता है वहां से। बोथ अमन, अब जो दोनों के दोनों कौन है, Aman and Beena sit down on the bench, दोनों के दोनों इस बेंच पर बैठे हैं, देखो इस टाइप से दिख पा रहा है। When Chanda walks up to them, और उसी समय चंदा उनके पास चल के आता है, और चंदा क्या बोल रहा है देखो, What are you doing, Chanda इन दोनों को बैठा हुआ देख रहा है अजीब तरीके से, तो उन, उनको बोल रहा है तुम क्या कर रहे हो। तो अमन और बीना <laughs> क्या बोल रहे हैं, देखो, अ, we are sitting on this Invisible Bench, हम क्या है बैठे हुए हैं इस इनविजिबल बेंच पर जो दिखाई नहीं देती है ना। तो चंदा क्या बोलता है, कैन आई जॉइन यू, क्या मैं भी आपके साथ बैठ सकता हूँ। तो अमन और बीना बोलते हैं श्योर, बिल्कुल आप बैठ सकते हैं, ठीक है। तो आगे क्या हो रहा है देखो अब, Aman and Beena get up, अब ये इसे बैठाना है ना चंदा को, तो चंदा ही नाम है ना, हाँ चंदा। तो अमन और ये जो है बीना ये उठते हैं वहाँ से, गेट अप हो मतलब उठ जाते हैं, मूव टू वन साइड, और बाजू में थोड़ा सा मूव होते हैं, सरक जाते हैं वहाँ से। और अब क्या है, all three sit down again, और तीनों के तीनों फिर से बैठ जाते हैं। व्हेन दिनेश, और तभी, व्हेन मतलब तभी, Dinesh and Ekta wake to them, uh, wake up, walk up to them, walk up का मतलब उनके पास पहुँचते हैं ना। When Dinesh and Ekta walk up to them, उनके पास चलते हुए आ रहे हैं। और क्या होता है दे दो, दिनेश और एकता उन्हें क्या पूछ रहे हैं, व्हाट आर यू डूइंग, तुम, uh, what are you guys doing, तुम क्या कर रहे हो गाइस, तुम लोग क्या कर रहे हो। तीनों के तीनों बैठे हुए थे, तो दिनेश और एकता पूछ रहे हैं, देखो ये तीनों बैठे हुए हैं और दिनेश और एकता यहाँ पर आए और उन्हें पूछ रहे हैं ना। तो क्या बोलते हैं अमन, बीना और चंदा, ये जो है यहाँ पर देखो, ये अमन है, ये बीना है और ये चंदा है, है ना, तीनों बैठे हुए हैं और ये दो लोग आए हुए हैं, ये दिनेश है और ये क्या है एकता, ये उन्हें पूछ रहे हैं कि तुम क्या कर रहे हो। तो क्या बताते हैं, we are sitting on this Invisible Bench, हम इस इनविजिबल बेंच पर बैठे हुए हैं, है ना। तो दिनेश और एकता क्या बोलते हैं, कैन वी ज्वाइन यू, क्या हम भी आपको ज्वाइन कर सकते हैं, आपके साथ बैठ सकते हैं, है ना। तो अमन, अ, बीना और चंदा क्या बोलते हैं, श्योर बिल्कुल बैठ सकते हो, ठीक है ना। ये अमन, बीना, ये बीना और चंदा ऐसा कह रहे हैं बैठ सकते हो करके, ठीक है। फिर क्या होता है, दे गेट अप, ये तीनों के तीनों उठते हैं, move a little to one side, एक बाजू में थोड़ा सा मूव होते हैं, सरक जाते हैं वहाँ से। और अब क्या होता है, all five children sit down forming a line, तो पाँचों के चारों, पाँचों बैठ जाते हैं एक ही लाइन में, ठीक है। आगे क्या होता है फिर, अभी स्टेज पर ये बैठे थे ना, तो स्टेज पर अब फारूक आता है, फारूक वॉक्स ऑन स्टेज, वो स्टेज पर आता है फारूक। अरे फारूक बहुत मस्ती करता है, उनकी, उनके साथ थोड़ा सा मस्ती करने के मूड में रहता है वो। तो फारूक क्या बोलता है, देखो फारूक क्या कह रहा है, what are you guys doing, तुम सबके सब लोग, तुम लोग सबके सब क्या कर रहे हो, ऐसा वो पूछ रहा है फारूक। तो ऑल अदर सबके सब क्या बोलते हैं, just sitting here on this Invisible Bench, हम सबके सब बैठे हैं इस इनविजिबल बेंच पे जो दिखाई नहीं दे रही है, ऐसा वो कह रहा है। तो फारूक क्या बोलता है, नो यू आर नॉट, नहीं तुम नहीं बैठे हो, पॉइंट्स मतलब ऐसा फिंगर करते हुए बोलता है तुम नहीं बैठे हो, I moved the bench over there, मैंने तो बेंच को यहाँ से मूव करके उधर ले जा लिया, ओवर देयर मतलब उस तरफ ले जा लिया, ऐसा वो कह रहा है।
ऑल अदर सबके सब क्या बोलते हैं ये लोग, ओ नो, अरे यार क्या हो गया, ऐसा को बोल रहे हैं। और ऐसा बोल के क्या करते हैं, दे ऑल फॉल डाउन, वो सबके सब नीचे गिर जाते हैं, बस ऐसी मस्ती मस्ती में नीचे गिर जाते हैं। देखो ये सब गिर रहे हैं, है ना, तो इससे बहुत मज़ा आता है। अरे मैंने तो इन्हें बेवकूफ़ बना दिया फारूक। फिर फारूक क्या बोलता है, हा हा हा, ऐसा हंसने लग जाता है, ठीक है। तो फिर अमन क्या बोलता है, लेट्स डू दैट अगेन, चलो फिर से करें ये चीज़, है ना। तो फिर क्या होता है, the first five children move to one side and then sit down again. पांचों के पांचों चिल्ड्रन वो एक साइड ऐसा सरक जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर बेंच हट गई थी ना, तो दूसरी जगह सरक जाते हैं बाजू में, क्योंकि बेंच वहीं पर है ऐसा वो मान रहे हैं, और फिर से वहीं पर बैठ जाते हैं, सिट डाउन अगेन, फिर से वहाँ बैठ जाते हैं। तो फारूक क्या बोलते हैं, फिर फारूक आ जाता है उनके पास, बोलता है what are you doing guys, तुम क्या कर रहे हो, what are you guys doing, तुम सब क्या कर रहे हो। तो ऑल अदर, वो पांचों के पांचों क्या बोलते हैं, just sitting here on this invisible bench, हम इस इनविजिबल बेंच पे बैठे हुए हैं। तो फारूक क्या बोलते हैं, नो यू आर नॉट, तुम यहाँ नहीं बैठ सकते, ऐसा वो बोल रहा है, तुम बैठे नहीं हो। I moved the bench over there yesterday, मैंने इस बेंच को यहाँ से मूव कर लिया था, लिजा लिया था, देयर मतलब वहाँ पर, यस्टरडे मतलब कल, मैंने कल ही बेंच को यहाँ से उधर मूव कर दिया था, लिजा लिया था, हटा दिया था, ऐसा वो कह रहा है, मूव कर दिया था ना, हटा दिया था। तो अमन क्या बोलता है, but I moved it back here this morning. अब वो गिरना नहीं चाहते हैं ना, तो क्या अमन क्या बोलता है, लेकिन मैंने इसे वापस यहाँ पर ला लिया था, बैक वापस, हियर यहाँ पर, दिस मॉर्निंग आज सुबह ही मैंने वापस यहाँ ला लिया था, कह रहा है। तो फारूक बोलता है then it's all right, can I join you, ठीक है फिर तो ठीक है, क्या मैं भी आपके साथ बैठ सकता हूँ। अमन बोलता है श्योर, बिल्कुल आप बैठ सकते हो। तो they all sit down in a line, तो सबके सब एक ही लाइन में वहाँ पर बैठ जाते हैं, जैसे कि आपको लोग देख पा रहे हैं इस टाइप से बैठते हैं वो। आगे देखो फिर क्या है, they all sit down in a line. फिर फारूक के दिमाग में कुछ आइडिया आता है, वो क्या करता है, I have an idea, let's start again. वो क्या मन में सोच रहा है कि मेरे पास एक आइडिया, चलो फिर से स्टार्ट करते हैं ना। तो वो गेट्स अप, वो फारूक उठ जाता है वहाँ से, वॉक अवे, थोड़ा सा दूर चलते हुए जाता है, and runs up to the children again, और दौड़ते हुए फिर से इन बच्चों के पास आता है जो बैठे हुए थे, है ना। और क्या बोलता है Farooq, what are you guys doing, तुम सबके सब क्या कर रहे हो गाइस, ऐसा ही पूछ रहा है इनसे, ठीक है। तो ऑल अदर सबके सब क्या बोलते हैं, sitting on this invisible bench, हम सब इस दिखाई न देने वाली बेंच पर बैठे हुए हैं, इनविजिबल, इनविजिबल बेंच पे। तो फारूक क्या कह रहा है देखो, ओ no I had just finished painting that bench, अरे क्या हो गया भाई, ओ नो मैंने अभी अभी इस पे-, इस बेंच की पेंटिंग फिनिश की, अभी अभी पेंट किया है मैंने इसे। तो ऐसा वो कहता है। तो सबके सब बोलते हैं आ क्या हो गया, ऐसा करके आ ऐसा चिल्ला रहे सबके सब। और देखो और क्या करते हैं? स्टैंड अप, सबके सब उठ जाते हैं and wipe the imaginary paint off their back side. उनके बैक साइड में जो इमेजिनरी पेंट लगा है, वो मानते हैं कोई पेंट वेंट लग गया है, है ना, फालतू का ऐसे ही है ना, मजाक मजाक का है ना, इमेजिनरी मतलब मजाक मजाक का पेंट लग गया है। और वो क्या करते हैं? वाइप ऑफ, वाइप ऑफ मतलब उसे साफ कर रहे हैं, देखो सब झड़ा रहे हैं, साफ कर रहे हैं ना, अपने पीछे के वाले हिस्से से, अपने बैक से, बैक साइड से, है ना। अमन क्या बोलता है? Let's do that again. All other बोलते हैं ओके चलो फिर से करते हैं। तो Aman, Beena, Chanda, Dinesh, Ekta sit down on the imaginary bench. फिर से वो इमेजिनरी बेंच पे इतने लोग बैठ जाते हैं। फारूक गेट्स अप, फारूक वहाँ से उठ जाता है, वॉक अवे, कुछ दूर तक चलते हुए जाता है एंड कम बैक अगेन, और फिर से वापस आता है। और क्या कह रहा है Farooq? What are you guys doing, तुम सबके सब क्या कर रहे हो गाइज, है ना। तो सब ऑल अदर बाकी लोग क्या बोलते हैं? Sitting on this invisible bench, हम इस इनविजिबल बेंच पर बैठे हुए हैं, ऐसा ही वो जवाब देते हैं। तो फारूक बोलता है ओ no, I had just finished painting the that bench, मैंने अभी अभी फिनिश किया इस बेंच की पेंटिंग, मतलब अभी अभी पेंट किया है मैंने और तुम बैठ गए, ऐसा वो कह रहा है। तो अमन क्या बोलता है? ओ दैट्स ओके, अरे चलेगा भाई, we all have our invisible pant suits on, हमारे पास पैंट सूट्स पहना हुआ है, मतलब जिस ऐसा सूट पहना हुआ है जिससे वो पैंट उस पर चिपकेगा नहीं, ऐसा वो बोल रहा है अमन, है ना। चलेगा भाई, क्योंकि हमने क्या कर लिया है, पैंट सूट को हमने, we all have our invisible pant suit on, pant suit on मतलब पहना हुआ है हमने पैंट सूट, देखो ठीक है, जिसपे पैंट नहीं चिपकता इसलिए हम कहीं भी बैठ सकते हैं ना, ऐसा वो कह रहा है। आगे क्या होता है? ऑल स्टैंड अप, सबके सब उठते हैं वहां से, फिर unzip the front of their imaginary suit, जो इमेजिनरी सूट पहने उसको अनजिप करते उसे खोलते हैं एंड स्टेप आउट, और उससे बाहर निकल जाते हैं। दे एंड then, और उसके बाद they begin to fold the invisible suit, और वो उस इनविजिबल सूट को फोल्ड कर रहे हैं। देखो यहाँ पर दिखा रहा है डायग्राम में, ऐसा लग रहा है इनविजिबल पेंट, पेंट से बाहर निकल के उसे फोल्ड कर रहे हैं, घड़ी कर रहे हैं ना। फारूक क्या बोलता है? I have another idea, मेरे पास और एक आइडिया है बोलता है। और वो क्या करता है? Walks away and come back again, वो फिर से दूर चलते हुए जाता है और वापस आ जाता है। और फिर क्या बोल रहा है Farooq? What are you guys doing, तुम सब क्या कर रहे हो? तो ऑल अदर दूसरे, दूसरे लोग क्या बोलते हैं? We are moving this invisible bench, देखो उठा रहे हुए कहीं ले जा रहे हैं ऐसा इनविजिबल बेंच को, हम क्या कर रहे हैं, इसे मूव कर रहे हैं, कहीं और लेके जा रहे हैं इनविजिबल बेंच को। तो फारूक बोलता है I heard, मैंने सुना है दैट दे आर सर्विंग, कोई लोग जो है वो बोल रहा है they are serving invisible cakes in that hall there, उस हॉल में कुछ लोग जो हैं दे वो वे लोग क्या कर रहे हैं, केक जो होती है ना केक, उसे सर्व कर रहे हैं, बांट रहे हैं ना।
इन that hall, उस हॉल में वहाँ पर, है ना, ऐसा वो बताता है उन सबको। तो सबके सब क्या कर रहे हैं पता है आपको? ऑल थ्रो डाउन, सबके सब छोड़ देते वहीं पर द इनविजिबल बेंच को, and run in the direction of the hall, और उस हॉल की तरफ जहाँ केक बट रही ऐसा ये बता रहा था फारूक, वहाँ पर वो भागने लगते हैं, दौड़ने लगते हैं। फारूक फॉलोज, और फारूक भी उनके पीछे दौड़ने लगता है। तो इस टाइप से वो खेल रहे हैं, मजाक मजाक का खेल कर रहे हैं ना। तो कैसी लगी आपको स्टोरी स्टूडेंट? अगर अच्छी लगी होगी तो बताइएगा मुझे, मज़ा आया कि नहीं आपको चैप्टर में, है ना। तो इसके POINTERS भी मैं इसी चैप्टर में डिस्कस कर दूँ क्या, कितना बड़ा बन गया लेक्चर हमारा, ट्वेल्व मिनट का, ठीक है। POINTERS जो है इसके वो भी मैं यहाँ पर डिस्कस कर देता हूँ। देखो, इनैक्ट द skit, skit का मतलब होता है छोटा, छोटी कहानी, इनैक्ट का मतलब होता है फन, मज़ा, है ना। हम्म। तो आपको क्या करना है, इस छोटी कॉमेडी, इन ए, ए, skit का मतलब होता है छोटी सी कॉमेडी, इसके, इसे क्या करना है, इनैक्ट करना है। इसे इनैक्ट का मतलब होता है एक्ट करना है, ऐसी आपको एक्टिंग करना है और अपने क्लास में कॉमेडी करनी है, ठीक है। दूसरा, can you think of other imaginary action to use in the skit. ये जो skit था, जो कॉमेडी थी, इसमें और दूसरी कोई इमेजिनरी एक्शन आप कर सकते हैं, सोच सकते हैं क्या, सोचना है आपको, है ना। डिस्कस करना है इसको अपने ग्रुप में, पांच लोगों का, है ना, पांच पांच लोग का ग्रुप बना के डिस्कस करना है इस चीज़ को, है ना। Make a list of, uh, of about five such action in the group, then extend the skit. इस skit को आपको आगे एक्सटेंड करना है, बढ़ाना है, इस कॉमेडी को थोड़ी बड़ी बनाना है। और write a new skit using those action, और उन एक्शन को यूज़ करके एक नया skit, एक नई कॉमेडी आपको बनानी है ना। देखो, use the following idea to answer the question, what are you doing and enact your answer. आपको, आपको पूछा जाएगा कि आप क्या कर रहे हैं, आप बोलेंगे इनविजिबल पेन का आप यूज़ कर सकते हैं किसी चीज़ में, इनविजिबल पेपर का, इनविजिबल सीजर्स का, है ना, invisible shoes, invisible umbrella, invisible ball, invisible board, invisible wall, invisible tree, invisible needle and thread. इन सबको आप यूज़ करके एक नई स्टोरी इसी टाइप की skit बना सकते हैं ना। क्या बोला है, join the pieces to make at least ten meaningful sentence. दस आपको मीनिंगफुल सेंटेंस बनाने और यहाँ से इन पार्ट्स को इसके साथ जोड़ना है और अच्छे से अच्छे सेंटेंस बनाने। Remember to use a question mark if you begin your sentence with who. अगर हु से अगर आप सेंटेंस को स्टार्ट करते हैं तो क्वेश्चन मार्क लगाना नहीं भूलना है। तो कैसे करेंगे देख लो, अभी हम कर लेते हैं इसको। हम्म, देखो आप देख पा रहे हैं यहाँ लिखा है आई, और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, आई के साथ हमेशा क्या यूज़ करते हैं हम, एम यूज़ करते हैं या फिर वॉज यूज़ करते हैं। आई के साथ क्या यूज़ करोगे, एम या वॉज, ठीक है। मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ, आई के साथ वॉज या ये एम, ए एम, एम का ही यूज़ करना है। और यहाँ से कोई भी आपको सेंटेंस को ऐड कर सकते हो। I am, I am, मैं हूँ, क्या हूँ भाई, हर क्लासमेट, हाँ I am her classmate लिख सकते हो, I am her classmate, ऐसा एक सेंटेंस बन जाएगा। या फिर I was her classmate, दोनों सही है, ठीक है। या फिर I am very friendly ऐसा भी लिख सकते हो, या आई वॉज वेरी फ्रेंडली ऐसा भी लिख सकते हो। वैसे ही वी के साथ क्या जुड़ेगा, वी के साथ आर जोड़ जोड़ सकते हो या वर जोड़ सकते हो, है ना, उसके ज़्यादा कुछ मत जोड़ना, या वांट भी जोड़ सकते हो, है ना। तो we are, we are in standard six ऐसा लिख सकते हो। वी आर, वी के साथ क्या जोड़ दोगे, वी के साथ आर, आर के साथ इन स्टैंडर्ड सिक्स, तो एक अच्छा सेंटेंस बन जाएगा ना। यू के साथ आर जोड़ सकते हो, यू आर, देखो यू के साथ भी आप आर जोड़ सकते हो, अवर टीचर, ये भी एक अच्छा सेंटेंस बन जाएगा। ही के साथ आपको आर नहीं जोड़ना, ही के साथ इज जोड़ना है, ही इज अवर टीचर ऐसा भी लिख सकते हो ना, ही इज अवर टीचर, वो हमारे टीचर है, है ना, ऐसा भी लिख सकते हो। He is in standard six, वो स्टैंडर्ड सिक्स में है। वैसे ही सी और इट और दे, इस सब का यूज़ करके आप सेंटेंस बना सकते हो। ठीक है स्टूडेंट, तो हम क्या पढ़ेंगे अब 2.4 अगले लेक्चर में आपके लिए लेकर के आऊँगा। Thank you very much student.